नमस्कार, Market Samvad में आपका स्वागत है। किसी भी बाजार में भीड़ भाड़ अच्छी लगती है, खास तौर से जब आप बाजार में आना चाहते हो। बाजार किसी भी शहर का हो, इसी तरह भीड़ भाड़ से भरा अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ पर दुकानदारों को उम्मीद होती है कि ग्राहक आएँगे और उनके सामानों की बिक्री होती है। लेकिन बाजारों का नियम होता है कि हफ्ते के एक दिन बाजार बंद भी रखे जाते हैं और इसी बंदी दिवस के बीच लगने वाले बाजारों की रौनक अब धीरे धीरे गुलजार होने लगी है। यह जो आप बाजार का नज़ारा देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश के झांसी का है। झांसी का यह मानिक चौक में साप्ताहिक मंगलवार का लगने वाला बंदी दिवस का बाजार है। यहाँ आपको सस्ते सामानों का जो क्रेज है दुकानदारों का, को ग्राहकों को अपनी ओर खींचता है। फुटपाथ पर लगने वाला यह बाजार धीरे धीरे अब इस तेजी से विकसित रूप में नजर आने लगा है कि यही कारण है कि यहाँ के जो स्थानीय दुकानदार हैं वह भी मंगलवार के दिन कुछ लोग अपनी दुकानों को खोलने लगे हैं। फुटपाथ का यह बाजार जिसमें आपको कपड़ों के हर प्रकार के सामान मिल जाते हैं, चाहे वह जीन्स हो, पैंट शर्ट हो, टी शर्ट हो, लोअर हो, बच्चों के कपड़े हो, चादर हो, ज्वेलरीज हो, सब कुछ आपको यहाँ मिल जाती है। ठेले की जगह पलंग जो प्लास्टिक का होता है उस पर रख कर यह दुकानदार अपने सामानों को बेचते हैं। आवाज़ें आती हैं चारों तरफ से, जूते चप्पल से लेकर जो आप देख सकते हैं, आपको सब कुछ इस बाजार में दिखाई देगा। दुकानदार कई प्रकार की आवाज़ें भी लगाकर बिक्री करते हैं, जिसमें हर माल एक दाम तो कई दामों के जो आवाज़ें हैं वह ग्राहकों को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। हालाँकि यहाँ पर यह जो बाज़ार है मानिक चौक में लगता है और अब इसका स्वरूप थोड़ा बड़ा हो गया है, इसलिए यह बड़ा बाजार तक पहुँच गया है। कुछ लोग यहाँ पर पुराने कपड़े भी बिक्री के लिए लाते हैं और कुछ लोग नए, जिसमें अधिकांश दुकानें जो मानिक चौक में होती हैं उसमें कपड़े नए रेंज में ही मिल जाते हैं, लेकिन सस्ते दामों में सामान मिलने के कारण यहाँ लोग मंगलवार को जमकर खरीदारी करने के लिए आते हैं। चादर, बेडशीट जिन्हें कहा जाता है, उनकी कई सारी रेंज मिल जाती हैं।
बच्चों के कपड़े हैं, लोअर हैं, पैंट हैं, टी शर्ट हैं। अब चूँकि सर्दियां चली गई हैं तो गर्म कपड़ों का बाजार यहाँ से ख़त्म हो गया है। लेकिन मंगलवार का यह बाजार झांसी का जो मानिक चौक में लगता है, वह धीरे धीरे काफ़ी क्रेज़ी होता जा रहा है और लोग यहाँ पर जमकर खरीदारी के लिए आते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ दुकानों पर, हर दुकान पर आपको कोई ना कोई ग्राहक मिल जाएगा। सड़क पर यह दुकान लगाते हैं और इन दुकानों में जमकर लोग खरीदारी भी करते हैं। तो यह झांसी का मानिक चौक में लगने वाला वो बाज़ार है जो एक दिन लगता है और इस दिन लोग इंतज़ार में रहते हैं और यहाँ जमकर खरीदारी करने के लिए भी आते हैं। हालांकि यह बाज़ार सीपरी बाज़ार में भी सोमवार के दिन लगता है, लेकिन झांसी के मानिक चौक में लगने वाला मंगलवार का एक दिन का बाज़ार लोगों को सस्ती खरीदारी के लिए अपनी ओर खींच लेता है। हमने आपको इस बाज़ार का काफ़ी खूबसूरत नज़ारा दिखाया। आपने क्या यह बाज़ार कभी देखा है या कभी खरीदारी की है? अगर ऐसा किया है तो हमें बताएं और बताएं कि आपको यह रिपोर्ट कैसी लगी।